अस्सलाम वालेकुम, आदाब, मैं Afzal Khan, आप सभी भाइयों का Indian high flyer pigeon में स्वागत है। आज तीसरी टूर्नामेंट मुंब्रा और भिवंडी की उड़ाई जा रही है और माशाल्लाह दो टूर्नामेंट भी काफ़ी बेहतरीन तरीके से उड़ाई गई और काफ़ी अच्छा रिजल्ट भी आया। फर्स्ट टूर्नामेंट में भिवंडी वालों ने बाजी मारी थी, तकी भाई का और टार्जन भाई का नंबर लगा था। टार्जन भाई ने फर्स्ट मारा था, तकी भाई ने सेकंड मारा था और मुंब्रा से यूसुफ भाई ने थर्ड मारा था। दूसरी टूर्नामेंट में मुंब्रा वालों ने फर्स्ट प्राइज़ मारा, यूसुफ भाई ने, सेकंड प्राइज़ तकी भाई ने मारा और थर्ड प्राइज़ अपने भिवंडी के हैं, उनका नाम है पाटिल भाई, उन्होंने मारा। आज देखते हैं माशाल्लाह आज मौसम भी काफ़ी बेहतरीन है, गर्म अभी उतना नहीं है और अभी तो सुबह का टाइम है, धीरे धीरे धूप निकलेगी। देखते हैं आज किसके कबूतर क्या टाइमिंग देते हैं। ठीक है, तो अभी चलते हैं पहले आसिफ भाई के छत पे, क्योंकि घर से पहला करीब आसिफ भाई इनके इधर देखेंगे। ठीक है, तो फाइनली आसिफ भाई के छत पे पहुंच चुके हैं सारे खिलाड़ी। आज बहुत जन एकदम बैठे हुए, क्या बात है। <laughs>
बड़े उस्ताद कर लो वीडियो कॉल।
आसिफ चौधरी,
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम। और बाबू
अस्सलाम वालेकुम।
बड़े उस्ताद,
बड़ा जल्दी सुबह हुई तुम्हारी भाई,
क्या करेंगे भाई, रात में लेट सोए तो।
अभी तक आँख नहीं खुली बराबर।
क्या बोलते शाहरुख भाई? <laughs> तो आज मुंब्रा में काफ़ी ख़राब स्थिति रही है कबूतरबाजी की, क्योंकि आज का जो यहाँ का मौसम की जो मार थी, कबूतर को चलने ही नहीं दिए। तो फिलहाल आसिफ भाई की तय पे है, तो फड़क लगते ही साथ जो यहाँ का हाल हुआ है मुंब्रा में, एक घंटे डेढ़ घंटे के अंदर एक तय तो पूरी तरीके से ख़त्म हो गई, रेफरी को छोड़ दिया गया। आसिफ भाई के भी अभी तीन ही कबूतर लिस्ट के मतलब उड़ रहे जो अभी एंट्री में है, बाकी जो आठ कबूतर है वो कैंसल हो चुके हैं। देख सकते सारे ये कबूतर बैठे हुए हैं और जो तीन कबूतर है वो अभी लिस्ट में है, चल रहे हैं। यूसुफ भाई के भी लगभग पांच कबूतर बैठ गए ना, चार या पांच कबूतर यूसुफ भाई के भी बैठ चुके हैं।
चार या पाँच बजे।
और भिवंडी में भी माशाल्लाह एक दो एक दो ऐसे कबूतर किसी के बैठे। टार्जन भाई के एक एक कबूतर भी बैठा है ना। तो यानी वहाँ के मौसम और यहाँ के मौसम में देखिए क्या फ़र्क है। यहाँ सुबह बूंदी भी गिरी है और हवा भी काफ़ी तेज़ थी सुबह के टाइम। तो देखते हैं भाई, ये साल तो मुंब्रा का समझ लो बुरा हाल है।
इस सीजन सीजन नहीं।
आप पूछना चाहेंगे आसिफ भाई से, आसिफ भाई ये क्या वजह क्या है, ये आज कबूतर इस तरीके से उड़ के बैठ गए?
आज की वजह भाई ये है, आज तो सुबह झंडी के टाइम में बारिश लग गई थी, बारिश हो रही थी अपने मुंब्रा में, और दूसरा हवा इतनी है इंसान उड़ जा रहा, कबूतर कहाँ से उड़ेगा ये बताइए। आज हवा और बारिश, मुंब्रा का क्लाइमेट आज बहुत ख़राब है। आज किसी के कबूतर नहीं उठे अपने, जिसके थोड़े बहुत कबूतर गए भी वही लटके। अभी मेरे चार बचे थे, एक मेरा अभी बैठा है थोड़ी देर पहले, अभी मेरे तीन कबूतर सिर्फ चल रहे हैं। बाकी हमारे एक आरिफ भाई हैं, उनके तो पूरे ही आ चुके हैं, वो लेफरी को फारिग कर दिए, एक घंटा हो गया उनको फारिग करके। यूसुफ भाई के कबूतर चल रहे हैं, यूसुफ भाई के चार या पाँच कुछ बैठे हैं, बाकी यूसुफ भाई के अभी कबूतर चल रहे हैं। अभी मौसम आज मुंब्रा का बहुत ख़राब है,
फिर भी बोला जा रहा है उनके भी कबूतर अभी दिख रहे हैं नीचे।
सब ऊपर नीचे, सबके वही ऊपर नीचे कर रहे हैं, जिसके तो जैसा चल जाए।
हाँ।
मौसम इतना ख़राब है, उम्मीद नहीं है, फिर भी अल्लाह मालिक देखा जाएगा।
और उस्ताद
अरे बस है ना, मेन उस्ताद बता दिया ना।
तुम यार शर्माते हो यार, रात में इतने कॉन्फिडेंस में थे यार, अभी एकदम तुम एकदम वो हो गए
अरे
अरे तो रात में
यार।
बिंदास बोलो ना यार, बारिश आ गई
बारिश नहीं थी ना भाई,
रात में
क्या करें।
रात में तो बारिश नहीं थी।
बारिश नहीं थी, देखो क्लाइमेट का ये सब का कुछ बोल नहीं सकते ना भाई, कब चेंज हो जाए।
आज क्लाई बिल्कुल, आज तो क्लाइमेट ऐसा था कि मतलब कबूतर उड़ाने लायक था ही नहीं, फिर भी उड़ाया गया कबूतर।
मिजा ए मिजा एक मग्गा पानी ले डाल खड़क से जा, जा उसमें डाल, एक मग्गा पानी डाल बाबू जा।
लेकिन जब बोलते ना जज साहब जो डेट लिख देता है, अगर फांसी की डेट दे दी तो वो दिन फांसी होना है, तो उड़ान की जो डेट है जिस दिन दी गई उस दिन तो उड़ाना ही है ना।
हाँ वो तो है, हाँ तो इसीलिए तो उड़ाया गया ना। हाँ इसीलिए तो उड़ाया गया ना कबूतर।
अभी मुंब्रा में कबूतर नहीं उड़े लेकिन भिवंडी में उड़ ले, अच्छे उड़ ले।
भिवंडी का क्लाइमेट बहुत अच्छा है माशाल्लाह, वहाँ कोई तकलीफ नहीं। दुआ करता हूँ भाई जिसका भी उड़े बहुत अच्छे से उड़े, कोई तकलीफ नहीं है भाई।
और शाहरुख भाई भी आज शौक करने आए थे माशाल्लाह, और लेटे हुए थे, कबूतर देख रहे थे, और जो हिसाब से ये देख रहे थे मैं समझा कि माशाल्लाह कबूतर सभी ऊपर ही है।
भागो सबके सामने इज्जत लूट रहे।
क्या यार, सब सब भाग रहे यार।
चल अंदर, अभी चल अंदर, चल चल अंदर।
छोड़िए, अगर आपको कबूतर नहीं दिख रहे आसमान पे तो ये पाँच से सात लग्गड़ जो है, जो सोच रहे थे कि उनको भी आज कुछ और मिलेगा खाने को, लेकिन आज उनको खुजाने को भी नहीं मिलेगा आसमान पे। और अब पहुंच चुके हैं मुंब्रा के उस खिलाड़ी के छत पे जिन्होंने दो उड़ानों में नंबर हासिल किए। फर्स्ट उड़ान में तीसरा स्थान आया था और सेकंड उड़ान में फर्स्ट पोजीशन पे हमारे यूसुफ भाई। तो अभी आ चुके हैं उनके तह पे पहुंच चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम।
अफजल तो बहन चोद एकदम चोपड़ा होते जा रहा है अभी यार।
हाँ
अरे इधर
क्या बोलते भाई, क्या हाल है? हाँ क्या बात कर रहे हैं।
खेल खत्म है भाई। अरे दस बैठ गए।
तो जैसा कि हमने बताया था मुंब्रा से यूसुफ भाई और उनके कबूतर चल रहे थे, लेकिन अभी उनके भी काफ़ी कबूतर बैठ चुके हैं। तो यूसुफ भाई इसके बारे में कुछ बताएंगे, जैसे आसिफ भाई ने भी बताया क्योंकि आज जो मौसम था, बारिश भी हुई और हवा काफ़ी थी,
हम्म मौसम बारिश भी हुई सुबह और उसकी वजह से कबूतर आसमान ही नहीं गया और उसमें कबूतर बैठ गए दस। एक कबूतर है ऊपर जो बुलंदी में नहीं दिखा कुछ, पूरा पूरा हाँ पूरा कबूतर नहीं है।
मतलब मुंब्रा का इस बार पूरा तरीके से सफाया हो गया। यानी मुंब्रा के लिए आज का दिन बोले तो कबूतर के लिए एकदम तकलीफ में था।
बहुत तकलीफ का है, तकलीफ का दिन है।
यानी अभी सिर्फ भिवंडी में चल रही है पब्लिक,
भिवंडी में चल रही है बस। अब देखो जिसके आ जाएंगे वो जीता है।
लेकिन ग्यारह के ग्यारह कबूतर आपके आ गए।
नहीं मेरे दस कबूतर आए, एक कबूतर बाकी है।
हाँ अच्छा अच्छा,
मैंने अभी अपडेट दिया हूँ।
ये देख सकते हैं बैठ चुके।
मेरा ग्यारहवा एक कबूतर ये बैठी हुई कबूतर है।
आज मौसम का मार पड़ा मुंब्रा के ऊपर भाई, बहुत ही ज़बरदस्त।
अरे सुबह पहले तो अफजल बारिश गिरी है।
आरिफ भाई ने तो सबसे पहले रेफरी छोड़ दिया।
अरे मेरे अभी तक थे, अभी अभी बैठे
वही तो अभी तक तो ग्रुप में अपडेट ही नहीं आई थी कि यूसुफ भाई की आठ कबूतर, कुछ दस कबूतर अभी ऊपर है, आठ कबूतर, और अचानक में सारे कबूतर एक साथ बैठ गए, एक कबूतर बचा है।
अभी बैठे कबूतर।
तो जैसे कि यूसुफ भाई के इधर रहीम भाई रेफरी में आए हुए मुंबई से, भिवंडी के तरफ से। रहीम भाई, सुबह का कैसा यहाँ का क्लाइमेट था मुंब्रा का, आपने देखा जो हिसाब से कबूतर यहाँ पे उड़ रहे?
हाँ
बारिश का मौसम था और हवा तेज थी।
अच्छा अच्छा, इसके वजह से कबूतर ऊपर उड़ भी नहीं पाए।
हाँ, क्लाइमेट से। हाँ, ऊपर नहीं उठ पाए, हवा दबा रही थी।
अच्छा अच्छा, तो यूसुफ भाई के तो लगभग आठ कबूतर बचे हुए थे, अचानक में ऐसा क्या हो गया कि
अचानक में जानवर ने ऊपर से दौड़ाया, मादी थी, मैंने देखा, बताया कि भाई ये बहुत तेजी कर रही जानवर है ऊपर।
हाँ। हाँ, तो वो एक कबूतर के पीछे सात कबूतर एक साथ आ गए
सब सब एक साथ आ गए।
और कुछ ही टाइम बचा था। यूसुफ भाई का भी नंबर में था, पब्लिक तो यही बोल रही थी, चेकर भी आया, वही यही चीज़ बोला कि यूसुफ भाई का फर्स्ट नंबर है,
हाँ ये बोला है।
लेकिन अचानक में ऐसा भयानक हुआ कि सब कबूतर एक साथ आ गए।
अचानक में सब हुआ, हाँ, सब एक साथ आ गए,
तो देखिए ये बोला जाता है ना भाई, जिस दिन मोहर लगती है उस दिन नसीब उड़ता है। <laughs> तो ये नसीब की बात है भाई। और आज मौसम भी जो मुमरा का था, सुबह बारिश भी हुई, प्लस हवा तो अभी भी चल रही है, जिससे कबूतर काफ़ी कोशिश किया, मेहनत किया, लेकिन उसको उड़ने मिला नहीं।
मिला नहीं। और जो उड़ बैठ के उड़ के गए थे वो भी साथ में आ गए एक साथ।
अच्छा,
हाँ
तो अभी तो भिवंडी वाले बेस्ट ऑफ लक, आप लोगों का ही नंबर है, क्योंकि आप लोगों के दस आठ कबूतर बचे हुए। बाकी मुमरा में तो लगभग सब हो चुके। यूसुफ भाई के एक कबूतर बचा हुआ है और आसिफ भाई के दो कबूतर बचे हुए। आरिफ भाई ने तो रेफरी छोड़ दिया और यूसुफ भाई भी रेफरी छोड़ ले, लेकिन रेफरी यहाँ पे हटना नहीं चाह रहे। वो बोले नहीं मैं बैठूंगा ये लास्ट कबूतर के लिए भी, क्योंकि ये शौक है। और इत्तेफाक हुआ, बोले ना भाई इत्तेफाक हुआ, वो एक कबूतरी को लगड़ ने दौड़ाया और उसके चक्कर में वो सात कबूतर और आके बैठे, यानी आठ कबूतर एक साथ बैठ गए यूसुफ भाई के। तो चलते देखते हैं आगे की अपडेट आपको देंगे। कैसा लगा यहाँ पे शौक करके आपको?
अरे शौक अच्छा लगा।
अच्छा लगा, चलिए।
वो लोग तो पुराने लोग हैं, अपने को तो और अच्छा लगेगा।
अच्छा अच्छा,
यूसुफ भाई तो अपने पुराने हैं भाई, ये सब अपने उस्ताद लोग हैं, उस्ताद के उस्ताद लोग।
हाँ वही ना, यूसुफ भाई बोले तो यार बहुत पुराने खिलाड़ी है और छः साल के बाद मतलब हम लोग कितना कोशिश करते थे, अब जाके ये साल उन्होंने उड़ाया और दो टूर्नामेंट में उन्होंने नंबर भी मारा, तीसरा और फर्स्ट। और ये टूर्नामेंट में भी था, लेकिन इत्तेफाक बोले ना, नसीब की बात है। बहरहाल वो तो होता है, उड़ान में मोहर खाने के बाद तो फिर खिलाड़ी तो उड़ता नहीं, नसीब ही उड़ती है। तो चलते आगे की अपडेट दे देंगे आप लोगों को, भिवंडी का क्या हिसाब किताब है, किसका फर्स्ट लग रहा है, किसका सेकंड और किसका थर्ड।
चलो ये तो तुम्हारा एक पार में आ गया यूसुफ भाई, वो तो पार में आ गए।
यूसुफ भाई का एक पार में है समझ लो, ये दिख भी रहा है बहुत बारीक में, नीला कमग्गर पट्टा है, बहुत बारीक में।
इससे पहले कौन सा इलाहाबाद में नहीं है।
चलो यूसुफ भाई के इधर भी पूरा हो गया पैकअप। बहुत बहुत शुक्रिया भाई, आप आए, टाइम दिए यूसुफ भाई। और रेफरी साइन करते हुए पर्चे में बहुत मेहनत किए। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम देखेंगे।
दो को अंदर लेने का। हाँ भाई।